हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल और आज किस वीडियो में हम लोग क्लास 7 NMTC का जोमेटरी चाप्टर का कुछ कुछ कुश्चिंस करेंगे तो लेट्स बिगिन कि अगर मैं इसे बीच चैसे डिवाइड कर दे तो ये दो डियांगल्स में डिवाइड हो जाएगा और triangles हम लोग को क्योंकि एरिया find करना है तो हम लोग एरिया find करेंगे यह first triangle जे एकर रखेंगल फिर्स्टरेंगल का एरिया होगा 1 x 2 x 2 x 2 & 2 x 2 से 2 कट जाएगा तो पहले वाले rectangle का एरिया होगा 2 now second वाला triangle second वाला triangle का भी same formula होगा 1 by 2 into base into height इसका जो base है वो होगा root 6 square root of 6 into height इस figure का जो height है वो 2 हो जाएगा क्योंकि इसका भी जो सबसे longest side है वो ये वाला होगा तो इसका height भी 2 हो जाएगा ये 2 से 2 कट जाएगा तो second figure का हो जाएगा root 6 तो इस पूरे figure का area हो जाएगा first triangle plus second triangle का area हो जाएगा 2 plus root 6 this is our answer so let's move on to our next question so thanks for watching and if you like this video then don't forget to like subscribe and share thank you subscribe please